बुजुर्गों द्वारा बताए लंबे समय तक स्वस्थ रहने के उपाय। नंबर एक, उबले हुए गेहूं का सेवन करना हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। इससे मोटापा, डायबिटीज़, दिल की बीमारी को दूर रखा जा सकता है, इसलिए उबले हुए गेहूं ज़रूर खाने चाहिए। नंबर दो, रोटी बन जाने के बाद आटे की पराती में थोड़ा सा पानी डालें और फिर उस पानी को अगर जो बच्चा हकलाता है उसको पिलाएं तो बच्चा कुछ ही दिनों में अच्छे से बोलने लग जाएगा। नंबर तीन, अगर आपकी धड़कनें बढ़ गई हो तो आप गाजर का जूस पिएं या फिर गाजर को सलाद के रूप में खाएं, आराम मिलेगा। नंबर चार, दूध जलेबी खाने से शरीर को ताकत मिलती है और शरीर का दर्द भी दूर होता है। अगर दूध जलेबी ठंड में खाई जाए तो ये बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। नंबर पाँच, अगर आपको छींक ज़्यादा आती है तो 12 ग्राम खसखस लें और 125 मिलीलीटर पानी में मिलाकर भाप लें, इससे आपको छींक में आराम मिलेगा। नंबर छः, यदि आपको पेट दर्द हो रहा है तो थोड़ी सी हींग लें और नाभि पर लगा लें, जल्द ही आराम मिल जाएगा। नंबर सात, काली किशमिश खाने से आंखों में चमक आती है, इसलिए रोज़ रात में थोड़ी सी काली किशमिश खा लें। नंबर आठ, प्याज को जलाकर उसमें हल्दी मिलाकर सूजन पर लगाने से सूजन जल्दी ठीक हो जाएगी। नंबर नौ, पीठ में दर्द हो या खिंचाव हो तो काली मिर्च खाने से आराम मिलेगा। नंबर दस, जिन बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लगता है उनकी डाइट में पोषक तत्वों का ध्यान रखना चाहिए, जिसमें बच्चों को फल, हरी सब्जियां, दूध, अंडे और जो बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं उनको उबले हुए चने, ब्रेड, पीनट बटर, ओट्स, दही, शहद, नट्स, मिक्स ड्राई फ्रूट जिसमें काजू, किशमिश, बादाम, अखरोट, अंजीर, ये सब चीज़ें अपने बच्चे को डाइट में दें, जिससे बच्चों का दिमाग तेज होगा और उनका पढ़ने में मन लगेगा। और उनको तली भुनी चीज़ों से दूर रखें और घर का माहौल अच्छा रखें। ये करके देखें, आपके बच्चों का पढ़ाई में मन बहुत अच्छा लगेगा। नंबर ग्यारह, सुबह के वक्त नाश्ता टाइम पर ना करने से पेट में गांठ बन जाती है, इसलिए सुबह के वक्त नाश्ता टाइम पर करना चाहिए। नंबर बारह, सब्जियों को कभी भी खाना बनाने से बहुत पहले ना काटें। जब आप खाना बनाएं तभी सब्जियों को काटना चाहिए, वरना उनकी पौष्टिकता खत्म हो जाती है। नंबर तेरह, पानी पीकर तुरंत दौड़ना नहीं चाहिए। नंबर चौदह, अगर आपके खून की कमी है तो जीरे के पानी में गुड़ मिलाकर रोज़ाना पिएं, खून की कमी दूर होगी।
नंबर पंद्रह, जिन लोगों का सांस फूलता है उन्हें बेर खाने से सांस फूलने की समस्या में आराम मिलता है। नंबर सोलह, फीकी जलेबी खाने से जोड़ों के दर्द में आराम मिलता है। नंबर सत्रह, लहसुन पर नमक लगाकर खाने से पेट दर्द में आराम आ जाता है। नंबर अठारह, सेब के छिलके खाने से बार बार पेशाब जाने की परेशानी दूर हो जाती है। नंबर उन्नीस, तवे पर सरसों का तेल गर्म करें, उसमें आधा चम्मच हल्दी भून लें। इसको रुई के फोए पर लेकर फोड़े फुंसियों पर रात भर के लिए बांध दें। ऐसा करने से फोड़े फुंसी दो दिन में ही ठीक हो जाएंगे। नंबर बीस, यदि ब्लड प्रेशर बढ़ने लगे तो तुरंत दो अंजीर खा लें, इससे ब्लड प्रेशर नहीं बढ़ेगा। नंबर इक्कीस, दलिया की और पौष्टिकता बढ़ाने के लिए भीगे हुए बादाम, अखरोट डाल दें। इससे दलिया की और पौष्टिकता बढ़ जाएगी और ये हमारे शारीरिक मानसिक दोनों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। नंबर बाईस, हमको हफ्ते में एक बार पूरे शरीर की मालिश ज़रूर करनी चाहिए, इससे ब्लड सर्कुलेशन ठीक रहता है। नंबर तेईस, ठंड के मौसम में बथुआ का सेवन ज़रूर करना चाहिए और जिनके कब्ज की शिकायत है उनको बथुआ रोज़ खाना चाहिए, इससे कब्ज जल्दी ठीक हो जाती है। नंबर चौबीस, अगर आपके दस्त हो गए हैं और सही नहीं हो रहे हैं तो आप रोज़ अपनी डाइट में अनार और केला ज़रूर लें, इससे आपको दस्त में फ़ायदा मिलेगा और पेट भी सही रहेगा। नंबर पच्चीस, कटे हुए प्याज को कभी भी दूसरे दिन नहीं खाना चाहिए, इससे पेट की बीमारी हो सकती है। नंबर छब्बीस, यदि हम रोज़ाना सुबह खाली पेट उल्टा लटकते हैं तो हमारी लंबाई बढ़ना शुरू हो जाती है। हमारी लंबाई 25 वर्ष की आयु से पहले ही बढ़ती है, उसके बाद नहीं बढ़ेगी। नंबर सत्ताईस, यदि आपकी सांस फूलती है तो नाश्ते के वक्त एक इलायची खा लें, आराम मिलेगा। नंबर अट्ठाईस, यदि आपके बाल झड़ रहे हैं और ड्राई हो गए हैं तो बहुत ही अच्छा टिप्स है, छाछ लीजिए, उसमें मुल्तानी मिट्टी डालें और पैक तैयार करें। उसको आप जब सर धोएं तब आधा घंटा पहला सर पे लगा लें और सूख जाने के बाद में धो लें, फ़र्क आपको खुद दिख जाएगा। नंबर उनतीस, आजकल ज़्यादा मोबाइल यूज लेने से आंखों में ड्राइनेस आ जाती है, तो इससे बचने के लिए जब भी आप मोबाइल देखें तब मोबाइल रख के ठंडे पानी से आंखों को धोना चाहिए, इससे आपकी आंखें ड्राई नहीं होगी। ये ध्यान रहे, दिन में बीच-बीच में पानी के छींटे मारते रहें।
नंबर तीन, ध्यान रहे अकेले गेहूं की रोटी नहीं खानी चाहिए। गेहूं में और सारे मिक्स अनाज, चने, जौ, ज्वार, सोयाबीन, थोड़ी सी अलसी मिक्स करके आटा पिसवाना चाहिए और उसकी रोटी बनाएं। ऐसा करने से आपको कभी भी कोई भी बीमारी नहीं होगी। तो दोस्तों, इस वीडियो में बताई गई जानकारी एक सामान्य प्रक्रिया के लिए है। किसी भी बीमारी से पीड़ित होने पर डॉक्टर से सलाह लेकर ही नियम को अपनाएं। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें और अपनी फैमिली, दोस्तों, रिश्तेदारों में अपने व्हाट्सएप, इंस्टा पर ज़रूर शेयर कर दें। और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो मिलते हैं इसी तरह की एक और नई वीडियो के साथ। वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। आप और आपका परिवार हमेशा स्वस्थ रहें, खुश रहें, मस्त रहें। Thanks for watching all friend. धन्यवाद।